नमस्कार दर्शकों, यूट्यूब के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ मकर राशि का अप्रैल 2020 का राशिफल। मेरा ये राशिफल आपकी चंद्र राशि पर आधारित है। आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि मकर राशि के जातकों के लिए अप्रैल 2020 में क्या है। 2020 में अप्रैल का माह मकर राशि के जातकों के लिए क्या लेके आ रहा है। सबसे पहले हम देखें कि मकर राशि के लिए ग्रह गोचर क्या बना हुआ है। धनु राशि में केतु विद्यमान है। मकर राशि में देवगुरु बृहस्पति, शनि महाराज व मंगल की युति होगी। आपके कुटुंब स्थान में कुंभ राशि में बुध विद्यमान है और 8 अप्रैल के बाद बुध जो है मीन राशि में प्रवेश करेंगे, आपके तृतीय भाव में आ जाएंगे और उनकी सूर्य के संग युति हो जाएगी। सूर्य भी 14 अप्रैल को मीन राशि को छोड़कर मेष राशि में प्रवेश करेंगे और आपके चतुर्थ भाव में आ जाएंगे और आगे चलकर 24 अप्रैल के बाद बुध भी जो है वो आपके चतुर्थ भाव में आ जाएंगे मेष राशि में और सूर्य बुध की युति हो जाएगी। पंचम भाव में शुक्र विद्यमान है और छठे भाव में ऋण रोग शत्रु के स्थान पर राहु विराजमान है। तो ये तो है मकर राशि वालों का ग्रह गोचर। मकर राशि के जातकों के लिए इस गोचर का क्या प्रभाव होगा, इस वीडियो में हम यही देखेंगे। मकर राशि के जातकों के लिए अप्रैल का माह बहुत महत्वपूर्ण बनकर आ रहा है। उनका लगन बड़ा महत्वपूर्ण हो रहा है। लगन में लग्नेश शनि स्वराशि के बैठे हैं, उनके लाभेश व चतुर्थेश मंगल अपनी उच्च राशि मकर में बैठे हैं और देवगुरु बृहस्पति भी अप्रैल माह में मकर राशि में विद्यमान होंगे। इस प्रकार मकर राशि वालों के लिए कुछ महत्वपूर्ण संकेत जो हैं अप्रैल का समय दे रहा है। सबसे पहला महत्वपूर्ण संकेत तो मैं सबसे पहले बात कहूंगी, बात करूंगी मकर राशि के जातकों की हेल्थ के लिए। हेल्थ को लेकर आप बिल्कुल सावधानी बरतें अप्रैल के माह में। मंगल जैसे ग्रह की शनि के संयुति और द्वादश गुरु का लगन पर विरा-, विराजमान होना इस बात का संकेत है कि हेल्थ को लेकर कोई प्रॉब्लम आपको अप्रैल के माह में आ सकती है, इसलिए हेल्थ को लेकर विशेष रूप से सावधानी बरतें। अगर आप किसी गंभीर रोग से ग्रसित हैं और आपकी कोई लगातार दवाई चल रही है, आप हार्ट पेशेंट हैं, आपको कोई डायबिटीज़ वगैरह रहती है, आपको कोई किडनी की प्रॉब्लम है, महिलाओं को कोई गायनी वगैरह की प्रॉब्लम है, आपका ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ रहता है, तो आप थोड़ी सी सावधानी बरतें, अपनी दवाओं का नियमित सेवन करें और डॉक्टर से चेकअप कराएं और स्वास्थ्य को लेकर बिल्कुल भी लापरवाही ना बरतें। हेल्थ का जरूर ध्यान रखें। हेल्थ के ध्यान के साथ साथ क्योंकि लगन पर मंगल अपनी उच्च राशि में भ्रमण करेंगे, क्रोध की मात्रा आपकी बढ़ी रहेगी, ब्लड प्रेशर का ध्यान रखें, वाहन दुर्घटना की संभावना बन सकती है, इसलिए मैं जब आपको तिथियां बताऊं सावधानी रखने के दिन, उनको विशेष रूप से नोट करें और उन तिथियों पर सावधानी रखें, वाहन को सावधानी से चलाएं। ये तो थी सबसे पहले हेल्थ की बात। दूसरी बात करें मकर राशि के वो जातक जो जॉब में हैं, जो सरकारी जॉब में हैं, उनको मैं कहूँगी कि 14 अप्रैल तक तो समय काफ़ी पॉजिटिव है, लेकिन 14 अप्रैल के बाद आपको थोड़ी सी सावधानी रखनी पड़ेगी अपने ऑफिस में। आपके ऑफिस में किसी बात को लेकर कोई विवाद ना हो जाए, उच्च अधिकारी से कोई मतभेद ना हो जाए।
साथ ही जो प्राइवेट सेक्टर में है और उनका विचार ये था कि क्योंकि गुरु लगन पर आ गए हैं और उनके पंचम और नवम को देखेंगे और लाभेश मंगल की स्थिति भी काफ़ी पॉजिटिव है, हो सकता है आपको इस माह में कोई नई नौकरी के लिए ऑफर आ जाए। पर मैं आपको इस बात का संकेत दूं कि आप अप्रैल माह में जॉब को मत चेंज करिए। उसका सबसे बड़ा रीजन है, आप अगर अपनी अब मकर लगन में देखिए तो मंगल जहाँ बैठे हैं वो वहाँ का खास बढ़िया फल नहीं देते। मंगल एक पहले भाव का इतना अच्छा फल नहीं देते। शनि आपके लग्नेश होकर स्वराशि के तो हैं, पर तब भी आपको इतना अधिक पॉजिटिव रिजल्ट नहीं देंगे। और गुरु अपनी नीच राशि में विद्यमान है और द्वादश होकर विद्यमान है, तो यानी ग्रह दिख रहे हैं आपको, उच्च के दिख रहे हैं, शुभ और अपनी स्वराशि के दिख रहे हैं, लेकिन ये जॉब बदलने के लिए पॉजिटिव नहीं है। और दूसरी महत्वपूर्ण बात, 8 अप्रैल से 24 अप्रैल तक आपके भाग्येश बुध जो हैं अपनी नीच राशि मीन में रहेंगे, इसलिए आपको भाग्य का भी साथ नहीं है। अगर आप कोई जॉब बदलने का निर्णय लेते हैं तो वो निर्णय आपका गलत भी साबित हो सकता है। इसलिए मैं आपको सलाह दूंगी कि अप्रैल के माह में आप जॉब ना बदलें। कार्यस्थल पर आपको मेहनत अधिक करनी पड़ेगी, थोड़ा सा संघर्ष की स्थिति रहेगी, काम की अधिकता रहेगी, लेकिन आराम से काम करिए, मन लगाकर काम करिए और किसी जगह लड़ाई झगड़ा हो जाए तो जॉब छोड़ने के बारे में मत सोचिए। आपको जॉब के ऑप्शन जरूर आएंगे, क्योंकि धनेश मंगल की पोजीशन काफ़ी अच्छी है, धनेश और, लग, और लाभेश की युति है। लेकिन मेरी ये सलाह है कि आप अप्रैल के माह में जॉब ना बदलें। व्यापारी वर्ग के लिए बात करें तो व्यापारी वर्ग के लिए अप्रैल का माह काफ़ी उम्मीद लेके आया है। विशेषकर वो व्यापारी वर्ग जो प्रॉपर्टी से जुड़ा काम करते हैं, बिल्डिंग मटेरियल का काम है, सीमेंट का है, लोहे का है, पत्थर का है, कोयले वगैरह का काम है, उनके लिए बड़ा पॉजिटिव समय है। उनके नए काम शुरू हो सकते हैं, वो किसी नए काम में बहुत बड़ा निवेश भी कर सकते हैं, प्रोजेक्ट वगैरह भी शुरू कर सकते हैं। और अगर आप व्यापारी नहीं हैं, घरेलू गृहस्थ नाम के व्यक्ति हैं, परिवार में भी आपके पास अगर पैसा है तो मेरा ख्याल है कि शायद हो सकता है अप्रैल के माह में आपके द्वारा किसी स्थायी संपत्ति में निवेश किया जाएगा, क्योंकि जो संपत्ति का कारक है मंगल, वो अपनी स्वयं की मकर राशि में उच्च का बैठा है और उसकी चतुर्थ भाव पर भी दृष्टि है और उसकी स्वराशि के लग्ने लग्ने शनि के संग युति है। इस बात का संकेत है कि प्रॉपर्टी में निवेश के लिए बहुत समय शानदार है। धन संबंधी मामलों की बात करें तो धनेश शनि की लाभेश मंगल के संग युति इस बात का संकेत दे रही है कि धन संबंधी मामलों में आपको लाभ का समय दिखाई दे रहा है। आपका कहीं पे कोई पैसा रुका हुआ था तो वो पैसा आपके पास आ सकता है। आपको कहीं से लोन का इंतजार था तो आपको लोन मिल सकता है। आपने किसी को पैसा उधार दे रखा था उसकी वापसी हो सकती है। आप किसी बड़े सौदे की कयास लगा के बैठे थे कि कोई बड़ा सौदा हो जाए तो उम्मीद है आपका अप्रैल के माह में वो सौदा भी हो सकता है।
अब हम बात करें कोर्ट केसेस के लिए तो 14 अप्रैल तक आप मकर राशि के जातक हैं, अगर आपकी 14 अप्रैल तक कोई कोर्ट केसेस वगैरह की डेट बढ़ती है तो वो आपके लिए काफ़ी हद तक पॉजिटिव जाएगी। अब हम बात करें विद्यार्थी वर्ग के लिए, देवगुरु बृहस्पति आपके पंचम भाव को देख रहे हैं। विद्यार्थी वर्ग के लिए पढ़ने का बहुत शानदार समय है। मेहनत से पढ़ाई कीजिए, चाहे आप कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो या रूटीन की आपकी कोई रिसर्च वर्क वगैरह हो। प्रेम संबंधों के लिए समय उत्तम है। पंचम भाव में शुक्र विद्यमान है, आपस में अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी, आप एक अच्छा समय व्यतीत करेंगे। मकर राशि के जातक जो विवाह के लिए प्रतीक्षा कर रहे थे उनके लिए, क्योंकि लगन के ऊपर गुरु व शनि की युति है और उसके संग मंगल की भी युति है। मंगल भी किसी भी वैवाहिक संबंध के लिए छः महीने पहले मंगल की सप्तम भाव से कनेक्टिविटी होनी जरूरी है, तो मकर राशि के जातकों का विवाह तय हो सकता है और आगे चलकर विवाह होने की संभावना बन सकती है। आप अगर बच्चे की कंसेप्शन के बारे में कुछ विचार कर रहे थे विवाहित दंपत्ति, तो मंगल गुरु की दृष्टि जो है पंचम भाव में होने के कारण और नवम भाव पे होने के कारण आप संतान के लिए भी प्लान कर सकते हैं। इस माह आपकी यात्राएँ बहुत अधिक होंगी और यात्राओं से आपको अच्छा खासा लाभ भी होगा। यात्राओं से आपको लाभ होता दिखाई दे रहा है। और इस माह हो सकता है कि आप अप्रैल के माह में, क्योंकि पैसे की स्थिति अच्छी है, तो आप कोई अपना लोन, ऋणों का चुकारा भी करने के बारे में सोच सकते हैं। यानी पैसा आने के साथ साथ आपके खर्चे भी खूब बने रहेंगे और खर्चे अधिक होने के कारण इस माह पैसा आने के बावजूद भी आप अधिक जो है सेविंग नहीं कर पाएंगे। और ओवरऑल हम बात करें कि मकर राशि के जातकों के लिए अगर हम परिवार के संबंध में बात करें, पारिवारिक जीवन की, व्यापारी वर्ग की, तो ओवरऑल सब पॉजिटिव है। लेकिन जहाँ तक जो जॉब से जुड़े क्षेत्र हैं में जो लोग हैं उनके लिए मैं कहूँगी कि थोड़ी सावधानी रखें, विशेषकर अपने कार्यस्थल पर, और अपनी जॉब के सब बारे में कोई एकदम से डिसीजन ना लें, क्योंकि भाग्य का साथ नहीं है। जब भाग्य नीच का हो जाता है तो आपको मेहनत अधिक करनी पड़ती है। आप बहुत अधिक मेहनत करेंगे तब आपको रिजल्ट मिलेंगे। और एकदम अचानक ही उत्तेजित होकर, क्योंकि मंगल क्या आपको तेजी देता है, उत्तेजित होकर किसी प्रकार का कोई निर्णय ना लें। अब मैं आपको शुभ तिथियां बताती हूँ मकर राशि के जातकों के लिए। जब आपका चंद्रमा काफ़ी अधिक पॉजिटिव होगा उस समय आप कोई महत्वपूर्ण कार्य करने का विचार करेंगे तो निश्चित रूप से आपको सफलता मिलेगी। वो शुभ तिथियां आप नोट कीजिए, एक व दो अप्रैल, तीन व चार अप्रैल, नौ व दस अप्रैल, ग्यारह व बारह अप्रैल, पंद्रह व सोलह अप्रैल, बीस व इक्कीस अप्रैल, बाईस व अट्ठाईस अप्रैल, उनतीस व तीस अप्रैल। वो शुभ तिथियां हैं कि जब चंद्रमा आपका पॉजिटिव होगा, आपको कोई नया कार्य करना हो, कोई महत्वपूर्ण कार्य की शुरुआत करनी हो, किसी से मुलाकात करनी हो, कोई यात्रा करनी हो, तो उन तिथियों का ध्यान रखिए और इन तिथियों के अनुसार ही अपना कार्य शुरू कीजिए। अब मैं आपको सावधानी रखने के दिन बता रही हूँ अप्रैल के माह में, जब चंद्रमा आपका चौथा, आठवां, बारहवां होगा। और कहते हैं जब चंद्रमा चौथा, आठवां, बारहवां हो तो हमें काम सावधानी पूर्वक करना चाहिए। उस दिन कोई महत्वपूर्ण कार्य की शुरुआत नहीं करनी चाहिए, नए काम की शुरुआत ना करें, वाहन सावधानी से चलाएं, अपनी हेल्थ का ध्यान रखें और बिना बात पे किसी से वाद विवाद ना करें।
तो वो सावधानी रखने के दिन है पाँच व छः अप्रैल, तेरह व चौदह अप्रैल, तेईस व चौबीस अप्रैल। तो दर्शकों, ये था मकर राशि का अप्रैल माह का राशिफल। मकर राशि के जातकों के लिए थोड़ी सी सावधानी है। एकदम कुंडली में देखते ही लगता है कि मकर के मंगल विद्यमान है, स्वराशि के शनि विद्यमान है और गुरु विद्यमान है, लेकिन कई बार हम भ्रम की स्थिति में भी आ जाते हैं कि एकदम इतने सारे ग्रहों का जमावड़ा हमारे लगन पर हो रहा है, तो बड़ी कंफ्यूजन की भी स्थिति हमारे सामने बन जाती है। तो जो जॉब से जुड़े लोग हैं वो थोड़ी सावधानी बरतें। व्यापारी वर्ग में विशेषकर जो प्रॉपर्टी से जुड़े लोग हैं या बिल्डिंग मटेरियल से या लोहा कोयला इस्पात वाले, उनके लिए समय काफ़ी अच्छा है। लेकिन जो विलासिता वगैरह का काम वगैरह करते हैं उनको थोड़ा अपने काम में थोड़ा सा रखना पड़ेगा सावधानी, क्योंकि आपका जो दशमेश शुक्र है वो अपने भाव से अष्टम पे होके बैठा है। तो आप अगर फैशन वर्ल्ड से हैं, किसी कपड़े वगैरह का व्यापार करते हैं तो सावधानी बरतें। विशेष कुछ विशेषकर आठ अप्रैल से चौबीस अप्रैल के बीच में व्यापार से जुड़े कोई भी महत्वपूर्ण सौदे हैं, कोई लेन देन करें, किसी से धन का लेन देन करें तो ध्यान रखें कि कोई आपको धोखाधड़ी वगैरह ना कर दे, क्योंकि भाग्य जब नीच का होता है तो सामने वाला आपको धोखा देने में बड़ी आसानी से सफलता पा लेता है। इस प्रकार मकर राशि के जातकों के लिए अप्रैल का माह थोड़ी सी सावधानी रखने का है। अगर वो सावधानी रखेंगे तो उनको धन के भी कई अवसर आएंगे और कई तरीके से वो लाभ भी उठा सकते हैं। विशेषकर व्यापारी वर्ग अच्छा लाभ उठा सकता है और ओवरऑल एक अच्छा समय है, लेकिन जल्दबाजी से निर्णय लेने का समय नहीं है। जहाँ तक मकर राशि के वो जातक जो जॉब बदलना चाहते थे उनके लिए जॉब बदलने का भी समय आएगा। जब यही मंगल मीन राशि में प्रवेश करके आपके तीसरे भाव में आ जाएंगे तो आपकी जॉब बदलने की भी स्थिति पैदा हो जाएगी। पर इसलिए अभी आप जॉब बदलने के बारे में डिसीजन ना लें और जो सरकारी नौकरी में है वो चौदह अप्रैल के बाद सरकार से जुड़े कामों में अपनी सावधानी बरतें। तो दर्शकों, ये था मकर राशि का अप्रैल 2020 का राशिफल। आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा कृपया कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। इसके साथ ही दर्शकों, अपना वीडियो समाप्त करने से पहले मेरी आप सबसे प्रार्थना है कि अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जब भी मैं अपने वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाएं और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।